इस साल इंडिया के लगभग सभी भागों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। खासकर उत्तर भारत की ठंडी हवाएं टेम्परेचर को और गिरा देती हैं। सभी लोग ठंड से बचने के लिए गर्म ऊनी कपड़े पहनते हैं, फिर भी ये गर्म कपड़े हमें ठंड से बचाने के लिए पर्याप्त नहीं है। ऐसे में हमें आवश्यकता होती है एक ऐसे room heater की जो हमारे टेम्परेचर को मेंटेन रख सके। खासकर मॉर्निंग और इवनिंग टाइम में ठंड और बढ़ जाती है। इंडियन मार्केट में ऐसे बहुत से room heater हैं जो अलग अलग प्रिंसिपल, टेक्नोलॉजी और प्राइस में मिलते हैं। यहाँ तक कि इनके हीट फैलाने का तरीका भी अलग अलग होता है। यदि आप कंफ्यूज हैं कि आपको कौन सा room heater लेना चाहिए तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं ऐसे टिप्स देने वाला हूँ जिससे आप एक अच्छे room heater खरीद सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं वे कौन कौन से फीचर हैं जो आपको एक अच्छे room heater खरीदने में मदद कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यह देखना चाहिए कि हीटर में कितने हीटिंग एलिमेंट प्रोवाइड किए गए हैं, क्योंकि यदि हीटिंग एलिमेंट की संख्या अधिक होगी तो यह रूम को जल्दी हीट कर देगा। और सेकंड, जो हमें हीटर खरीदते वक्त ध्यान में रखना चाहिए कि हीटर कितने वाट का है। एक पावरफुल और बड़ा हीटर हमेशा अधिक वाट का होता है। कभी भी ऐसे हीटर को ना खरीदें जो यह दावा करती हैं कि हमारा हीटर बहुत कम एनर्जी कंजप्शन करता है। ऐसा कई बार होता है कि कई लोग इसी प्रोडक्ट को खरीद कर मूर्ख बन जाते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने तीसरे पॉइंट की, जो आपको एक अच्छा हीटर खरीदने में मदद करेगा। टेम्परेचर सेटिंग, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। कभी भी आप ऐसे room heater को परचेज न करें जिसमें आपको एक या दो टेम्परेचर सेटिंग प्रोवाइड किया गया हो। हमेशा डिफरेंट हीट सेटिंग वाला हीटर ही परचेज करें। फोर्थ पॉइंट जो हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हीटर में आपको ऑटोमेटिक पावर कट दिया गया है कि नहीं, क्योंकि पावर कट वाला हीटर अपने आप ऑन ऑफ हो जाता है, जिससे आपके रूम का टेम्परेचर सामान्य ही रहता है। इसके अलावा इस तरह के हीटर एनर्जी तो बचाते ही हैं, साथ ही ये आपको सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं। पॉइंट नंबर फाइव जो आपको रेडिएंट हीटर खरीदते वक्त ध्यान रखना चाहिए। यदि आप एक रेडिएंट हीटर खरीदना चाह रहे हैं तो आपको यह श्योर हो जाना चाहिए कि यह हीटर ज़्यादा लाइट इमिट नहीं करता है, क्योंकि जब हीटर ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करता है तो आपको सोने में दिक्कत होती है। अगला जो पॉइंट है जो आपको हीटर खरीदते वक्त ध्यान में रखना चाहिए वह है हीटर के पोर्टेबिलिटी का। हीटर खरीदने से पहले यह श्योर हो जाए कि आप जो हीटर ले रहे हैं वह पोर्टेबल है कि नहीं।
पोर्टेबल हीटर को आप कहीं भी कैरी कर सकते हैं। लास्ट पॉइंट जो आपके सेफ्टी से रिलेटेड है, जिसे आपको मिस नहीं करना चाहिए। यदि आपके घर में बच्चे या फिर पालतू जानवर हैं तो आपको यह श्योर हो जाना चाहिए कि जो आप हीटर खरीद रहे हैं वह आपके लिए सेफ होगा कि नहीं। इसीलिए आप हमेशा सेफ्टी ग्रिल वाला हीटर ही खरीदें, जो कि आपको हीटर के हीटिंग एलिमेंट से दूर रखता है। हमने आपको वे सात पॉइंट बताएं जो आपको एक अच्छे हीटर खरीदते वक्त ध्यान रखना चाहिए। यदि आप हीटर खरीदना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक दे दिए हैं, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। लास्ट जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें।